वेल अगर सब आस्प्लांट जाता है तो हो सकता है हमें कुछ दिनों में सलमान चाइना में प्रोमोशन्स करते दिखाई दे जी हाँ सलमान जो कि अपने आने वाली फिल्म ट्यूबलाइट के प्रोड्यूसर कम आक्टर है उन्होंने ट्यूबलाइट की चाइना में एक मासिव रिलीस को प्लान किया है यही नहीं वो दंगल को भी पीछे छोड़ कर चाइना में हाईस ग्रोसिंग फिल्म का खिताब भी हासुल करना चाहते हैं और यह सब सिर्फ अग्रिसिव प्रोड्यूशनल कामपेइन के ही हो सकता है जो कि सलमान आने वाले दिनों में चाइना में करेंगे सिर्फ इतना ही नहीं सलमान अपने खास दोस्त आमिर से कुछ प्रोड्यूशनल टिप्स भी लेंगे जिससे कि वो जान सके कि ट्यूब लाइट को चाइना में कैसे प्रोड्यूट करना चाहिए उन्हें घे? वेल, चाइना का ट्यूब लाइट से कनेक्शन से तो हम सब यी वाकिफ हैं है ना? ऐसे में एफेक्टिव मार्केटिंग कामपेइन ट्यूब लाइट को चाइना में सफलता दिलाने में काम्याब होगी तो दोस्तों आपके इस बारे में क्या राय है? हमें अपने सुझाब बताईए और कॉमेंट्स करिए और भी मसालेदार बॉलिवुड अपडेट्स के लिए सिर्फ और सिर्फ बॉलिवुड स्पाई के साथ बने रहिए